Realme 3 ने अपना Realme 3 इंडिया में लांच कर दिया है काफी अच्छी कन्फिग्रेशन के साथ ये फोन आता है आपको 3GB 32GB का वैरियंट 8999 में और 4GB 64GB का वैरियंट 10999 में फिलिपकार्ट पर आपको मिलने वाला है लेकिन अच्छी कन्फिग्रेशन के बाद भी कंपनी ने इसमें कुछ कमियां छोड़ दी है उन्ही कमियों के बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में तो बने रही हमारे साथ सबसे पहले बात करते हैं डिस्पले की डिस्पले की बात करें जो दोनों फोन 10,000 की रेंज में 3GB, 32GB का वेरियंट आते हैं डिस्पले पर प्रोटेक्शन की बात करें तो कंपनी ने नहीं बताया है इसकी इसमें आपको गोरिला गलास का कौन सा वेरियंट मिलता है या गोरिला गलास 1, 2, 3 आपको कौन सा वेरियंट किया गया है जबकि अगर आप Max Pro M2 लेते हैं तो उसमें आपको गोरिला गलास 6 मिलता है Redmi Note 7 में आपको गोरिला गलास 5 फ्रंट और बैक दोनों सा एड निलता है अब चार्जिंग की बात करें तो इसमें आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट नहीं दिया गया है USB Type-C नहीं दिया गया है जो कि आपको Redmi Note 7 में easily मिल जाता है और आप एक अलग से डैप्र लेकर आप फास्ट चार्जिंग कर सकते हैं Redmi Note 7 को जो कि 1000 रुपे आपको एड करके इस बैटर दिल मिल सकती है अब बात करते हैं कैमरे की इसमें आप 4K वीडियो रिकोर्ट नहीं कर पाएंगे ना ही इसमें आपको OIS या EIS का सपोर्ट दिया गया है कम से कम कंपनी को EIS का सपोर्ट इसमें देना चाहिए था लाइक करें नहीं पसंद आई तो भी आप हमें कमेंट में बताएं कि आपको ये वीडियो क्यों नहीं पसंद आई ताकि हम आगे कुछ इंप्रूमेंट करके आपके लिए एक बहतर वीडियो लेकर आ सकें कि अगुर